खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
कोरोना की वैश्विक महामारी से पूरी दुनिया में हाहाकार मचा हुआ है। करीब सात लाख लोग इस जानलेवा वायरस की चपेट में आ चुके हैं, जबकि तीस हजार से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। भारत में भी ये जानलेवा वायरस काफ़ी तेज़ी से फैलता जा रहा है। ऐसे में मामले की गंभीरता को देखते हुए सरकार ने आने वाली 14 अप्रैल तक पूरे देश को लॉकडाउन कर दिया है। लेकिन इसी बीच लॉकडाउन को लेकर कई चर्चाएं हो रही है कि सरकार लॉकडाउन को आगे बढ़ा सकती है, जिससे लोगों में दहशत का माहौल बन गया है। ऐसे में सरकार का कहना है कि 21 दिनों के लॉकडाउन की अवधि को आगे बढ़ाने का प्लान नहीं है। लॉकडाउन को लेकर cabinet secretary rajiv gauba ने कहा कि जिस तरह से रिपोर्ट सामने आ रही है उसे देखकर मैं हैरान हूं। जगह-जगह चर्चाएं हो रही है कि लॉकडाउन की अवधि बढ़ाई जाएगी। उन्होंने कहा कि मैं स्पष्ट कर दूं कि लॉकडाउन की अवधि को बढ़ाने का कोई प्लान नहीं है। कैबिनेट सेक्रेटरी के इस ऐलान से लोगों को जरूर राहत मिलेगी, क्योंकि इन दिनों लॉकडाउन को लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म है। कई रिपोर्ट और मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि देश में लॉकडाउन की अवधि बढ़ाई जाएगी। गौरतलब है कि कोरोना वायरस को लेकर देश में काफी खौफ बढ़ गया है। केंद्र सरकार ने पहले एक दिन के लिए जनता कर्फ्यू लगाया, उसके बाद 21 दिन यानी 14 अप्रैल तक के लिए देश में लॉकडाउन लागू कर दिया गया। लॉकडाउन के दौरान कई लोग पलायन करने पर भी मजबूर हो गए। हालांकि सरकार का साफ निर्देश है कि इन दिनों सोशल डिस्टेंस को मेंटेन किया जाए, जिससे इस जानलेवा वायरस को फैलने से रोका जा सके। ऐसे में सभी सरकार के द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करें और सावधानियां बरतें तो इस वैश्विक महामारी के खिलाफ चल रही जंग को भारत जल्द ही जीत लेगा। Indiatime24news के लिए दीपक की रिपोर्ट।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।